वाह हेलो फ्रेंड्स, आपको indie street kitchen में मैं Anuradha आप लोग का स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और बंदा गोभी का सालन। तो बहुत ही easy और सिंपल तरीके से बिना लहसुन और प्याज का हम बनाएँगे। बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, हमने आलू सालन बनाने के लिए इस तरह से हम चार मीडियम साइज़ के आलू इस तरह से हम कट कर लिए हैं। इससे आलू सालन दिखने में जब सब्ज़ी बन के रेडी होगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो हमने इसको धो के अच्छे से वॉश कर लिए हैं और इधर हमने देखिए हाफ बंदा गोभी यानी पत्ता गोभी को हमने इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं और इसको हम अच्छे से धो के वॉश कर लिए हैं। अब इधर हमने गैस पे पैन को चढ़ा दिए हैं और चार चम्मच हमने सरसों का तेल ऐड किए हैं। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ऐड कर सकते हैं जिसमें आप बनाना चाहें। तो अब हम सबसे पहले आलू को हम फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से हम ऐड करके फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम हाई रख के ही आलू को फ्राई करेंगे ताकि हमारा आलू अच्छे से फ्राई हो जाए। अगर आप मीडियम या लो पे फ्राई करते हैं तो आलू अच्छे से फ्राई नहीं होगा और जब आप इसको कुक करेंगे तो ये काफ़ी हद तक टूट जाएँगे। तो इसलिए आप हाई फ्लेम पे ही इसको फ्राई करिए और फ्राई करने में हमको चार से पाँच मिनट लग जाएँगे, उससे ज़्यादा बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। और इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई करेंगे। इसको हम अच्छे से चलाते रहेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। तो इस तरह से क्या होगा, जब हम इसको कुकिंग करेंगे तो बिल्कुल आलू टूटेगा नहीं, एक पीस भी नहीं टूटेगा। तो इसी तरह से हम सारे पीसेस को देखिए फ्रेंड निकाल के हम एक प्लेट में रख लिए और वही तेल में हम एक चम्मच जीरा का फ़ोरन, एक रेड मिर्ची और एक तेज पत्ता को हम ऐड करके इसको हम अच्छे से चटकने देंगे। और इसके बाद हम पत्ता गोभी को ऐड कर देंगे।
अब पत्ता गोभी को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। इसको भी हम दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे ताकि हमारे जो पत्ता गोभी है वो अच्छे से फ्राई हो जाए। इसको भी हम गोल्डन कलर तक ही फ्राई करेंगे, क्योंकि इसमें हम न लहसुन और न प्याज का इस्तेमाल करेंगे। तो हम इसको अच्छे से इसको हम कलर में लाएंगे ताकि हमारा जब इसका ग्रेवी बने तो बहुत ही टेस्टी और यम्मी दिखने में लगे और टेस्ट का कोई जवाब नहीं रहेगा। तो इसको भी हम हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। इसको हम इसमें चार देखिए मीडियम साइज़ के टमाटर हम प्यूरी बना के ऐड करेंगे। तो देखिए इसका तीन से चार मिनट में इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। हमने इसको हाई फ्लेम पे ही फ्राई किए हैं। अब हम इसमें हल्दी ऐड कर दिए हैं और ये हाफ स्पून जीरा पाउडर, वन फोर्थ स्पून गोलकी पाउडर और हाफ स्पून रेड मिर्ची पाउडर और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसको हम सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। आप पूजा में भी बना रहे हैं तो इजीली आप इस तरीके से बना सकते हैं। अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तब भी आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो अब हम मसालों के साथ दो से तीन मिनट तक इसको हम और फ्राई करेंगे ताकि हमारे जो मसाले हैं अच्छे से फ्राई हो जाए और इसको हम कवर करके फ्राई करेंगे। और देखिए हमने जो प्यूरी बनाए थे वो प्यूरी हम अभी ऐड कर देते हैं। इसका हम फ्रेंड बीज निकाल के प्यूरी बनाए हैं। तो देखिए हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए दो से तीन मिनट हो गए हैं फ्रेंड, ये काफ़ी हद तक पानी भी रिलीफ कर दिया है। अगर आप नमक ऐड करते हैं तो पत्ता गोभी पानी तुरंत रिलीफ कर देता है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे फ्रेंड, इसको कवर करके हम फ्राई करेंगे चार से पाँच मिनट तक, ताकि हमारा पत्ता गोभी जो है हल्के से सॉफ्ट हो जाए और मसाला भी अच्छे से फ्राई हो जाए। तो देखिए फिर चार से पाँच मिनट के बाद अच्छे से मसाला भी फ्राई हो गया और हमारा जो पत्ता गोभी है काफ़ी हद तक सॉफ्ट भी हो गए हैं और इसका कलर भी हल्का चेंज हो गया है। तो देखिए तब हम इसमें क्या करेंगे, अब हम पानी इसमें ऐड कर देंगे। आप ग्रेवी कितना रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, हमने लगभग 200 सौ एम एल पानी को ऐड कर दिए हैं। तो हम पानी के साथ अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं ताकि हमारे मसाले जो हैं अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हम टोटल लगभग ढाई सौ एम एल पानी इसमें ऐड कर दिए हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो आलू फ्राई करके रखे थे हम वो आलू इसमें अभी डाल देंगे। और आलू को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो भी मसाला है आलू में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। तो इसको हम अच्छे से पानी में सबको डिप कर देंगे। आलू जो हमारा पहले से काफ़ी पका हुआ है, इसको हम कवर करके सिक्स मिनट तक इसको हम पकाएँगे, यानी छः मिनट में हमारा सब्ज़ी बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, हम छः मिनट बाद आपको दिखा रहे हैं। देखिए वाह, कितना यम्मी और टेस्टी इसका कलर भी दिख रहा और सब्ज़ी कितना टेस्टी लग रहा है। तो इसको हम एक बार पहले मिक्स कर लेते हैं। तो सब्ज़ी हमारा बनके बिल्कुल रेडी है और थोड़ा बहुत ग्रेवी है। तो हम आलू को क्या करेंगे, एक दो पीस को यहाँ पे मैश करके ऐड कर देंगे। तो जो हमारा ग्रेवी है काफ़ी थिक हो जाएगा। तो अब हम इसमें ढेर सारा धनिया पत्ती ऐड करके इसको कवर कर देंगे और ठंडा होने के बाद हम आपको सर्विंग बाउल में सर्व करके दिखाते हैं। और धनिया पत्ती को ऐड करके फ्रेंड बिल्कुल चलाना नहीं, सिर्फ इसको कवर करके पाँच मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए। तो बहुत अच्छा इसमें टेस्ट आता है। अब देखिए पाँच मिनट बाद हम आपको दिखा रहे हैं सर्विंग बाउल में सर्व करके। वाह, कितना देखिए इसका ग्रेवी कितना थिक हो गया है फाइव मिनट में और हमारा सब्जी जो है कितना डिलीशियस है, यम्मी दिख रहा है। तो कोई भी पूजा छोटी मोटी हो तो इस तरह से आप बना सकते हैं। और लहसुन प्याज अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इजीली इस तरीक़ा से बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, कितना इजी और सिंपल तरीके से बिना लहसुन और प्याज का सब्ज़ी बन के रेडी हो गया। तो अगर Recipe आपको अच्छी लगी फ्रेंड तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलती नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thanks for watching, bye bye friends.